बीपीएससी शिक्षक भर्ती 2.0 में जो सत्तर हज़ार पदों पर विज्ञापन जारी किया गया था, उसमें अब पदों की संख्या बढ़ गई है। करीब बावन हज़ार पद नए जोड़े गए हैं। यहाँ पर टीआरई वन में लगभग पचास हज़ार पद बचे थे, वो भी यहाँ पर जोड़ दिए गए हैं। उसके साथ ही S C S T welfare department की तरफ से यहाँ पर जो पद हैं करीब चौदह सौ एक, वो पद भी इस नोटिफिकेशन में जोड़ दिए गए हैं। और S C S T welfare department के लिए कंप्लीट ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है अलग से, जो कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। इस नोटिफिकेशन में कंप्लीट डिटेल्स दी गई कि कौन कौन से पदों पर भर्ती हैं, क्या इसके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रहेगा, चयन प्रक्रिया क्या होगी, परीक्षा पैटर्न क्या होगा। तो इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको इस S C S T welfare department की वैकेंसी के बारे में जानकारी दे रहा हूं। तो वीडियो को आप लोग अंत तक देखिएगा। सभी राज्यों के अभ्यर्थी इसमें आवेदन कर सकते हैं, तो आप सभी के पास मौका है। तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करिएगा। सबसे पहले यहाँ पर देखिए वैकेंसी की बात करते हैं तो बताया गया का नंबर पर कि कक्षा एक से पाँच तक के विद्यालय के लिए कुल दो सौ बासठ पद हैं इसके अंतर्गत। अब यहाँ पर विषय देखेंगे तो यहाँ पर सामान्य विषय की वैकेंसी है। सामान्य विषय में सभी प्रकार के अभ्यर्थी एलिजिबल हैं। तो यहाँ पर देखिए अनारक्षित की वैकेंसी दी गई है, ई डब्ल्यू एस की है, ओ बी सी की है, ई बी सी की है, एस सी की है, एस टी की है, और पिछड़े वर्ग की जो महिलाएं हैं उनके लिए है, और कुल पद यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे। तो इस तरीके से ये आपका प्राइमरी टीचर की वैकेंसी है S C S T department के अलग अंतर्गत। और जो टी आर ई वन से पद बचे हैं उसकी प्रायोरिटी की वैकेंसी अलग है, उसका हमने एक डिटेल्ड वीडियो बनाया हुआ है, उसमें आवेदन करने से पहले आप लोग उस वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा, लिंक आपको पिन कमेंट में मिल जाएगा। इसके बाद यहाँ पर देखिए दूसरा जो पद है वो यहाँ पर है, खा नंबर पर दिया गया है, कक्षा छः से दस के लिए विद्यालय अध्यापक की, और दो सौ सतहत्तर पद इसमें दिए गए हैं। तो यहाँ पर देखिए अंग्रेजी, हिंदी, संस्कृत, विज्ञान, गणित, सामाजिक विज्ञान, शारीरिक शिक्षा, संगीत, कला, कंप्यूटर, ये पद हैं और दो सौ सतहत्तर पद यहाँ पर हैं। इसमें जो महिलाओं को आरक्षण है वो करीब पैंतीस परसेंट मिलेगा, ठीक है। और यहाँ पर अच्छी खासी वैकेंसी इसमें भी है। इसके बाद नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको तीसरे, तीसरी पोस्ट मिलेगी कक्षा ग्यारह बारह के लिए, और यहाँ पर आठ सौ पचपन पद, यानी पीजीटी के यहाँ पर आठ सौ पचपन है। यहाँ पर देखिए जो पद हैं वो अंग्रेजी, हिंदी, गणित, भौतिकी, रसायन, वनस्पति शास्त्र, जीव विज्ञान, कंप्यूटर, इतिहास, भूगोल, समाजशास्त्र, राजनीति शास्त्र, गृह विज्ञान, मनोविज्ञान, इसके बाद अर्थशास्त्र, लेखा, व्यावसायिक अध्ययन। तो ये यहाँ पर पद है, करीब साढ़े आठ सौ वैकेंसी आपकी इसकी हो गई पीजीटी की। इसके बाद नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको घ नंबर पे मिलेगा प्रधानाचार्य की वैकेंसी। तो एक प्रधानाध्यापक की वैकेंसी जो आई हुई है वो ओबीसी WELFARE DEPARTMENT के अंतर्गत है और SC/ST WELFARE DEPARTMENT के अंतर्गत भी प्रधानाध्यापक की वैकेंसी है। तो इसके जो कुल पद हैं वो सात पद हैं। इसमें देखिए ये पद दिए गए हैं आपको, ठीक है। पैंतीस परसेंट आरक्षण यहाँ पर महिलाओं को दिया गया है। तो ये आपके चार प्रकार के पद हैं SC/ST WELFARE DEPARTMENT के अंतर्गत, ठीक है। अब हम बात करते हैं कि इसमें कौन-कौन अभ्यर्थी शामिल हो सकते हैं, एलिजिबल कौन-कौन से हैं। तो यहाँ पर देखेंगे तो इसके बारे में पूरा कंप्लीट डिटेल्स दी गई है। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं जनरल जो गाइडलाइंस है, एलिजिबिलिटी है उसके बारे में। तो बोला गया भारत का आप नागरिक हैं, नंबर एक कंडीशन है, मतलब ऑल ओवर इंडिया के अभ्यर्थी इसमें आवेदन कर सकते हैं। दूसरा, समय समय पर जो भी प्रशैक्षणिक योग्यता और शैक्षणिक योग्यता निर्धारित की जाती है उसको आप फॉलो करते हो। तो शैक्षिक और प्रशैक्षणिक योग्यता अभी हम देखेंगे बाद में। अब यहाँ पर नंबर तीन बोला गया आपके पास शिक्षक पात्रता परीक्षा होनी चाहिए। तो शिक्षक पात्रता परीक्षा कौन-कौन सी वैलिड होगी उसके बारे में यहाँ पर जानकारी दी गई है। तो कक्षा एक से पाँच तक के लिए बोला गया सीटेट पेपर वन या बीटेट पेपर वन होना चाहिए। छः से दस की जो वैकेंसी है उसके लिए यहाँ पर एस्टेट पेपर वन मांगा गया। ध्यान से देख लो, छः से दस के लिए सीटेट पेपर टू नहीं लगेगा, एस्टेट पेपर वन लगेगा। जैसे कि जो उसमें वैकेंसी आई है ओबीसी डिपार्टमेंट में और जो नॉर्मल शिक्षा विभाग की वैकेंसी है वहाँ पर छः से आठ के लिए सीटेट पेपर टू मांगा है, लेकिन यहाँ पर वैकेंसी छः से दस के लिए है और इस वजह से यहाँ पर एस्टेट पेपर वन मांगा है, ठीक है। इसके बाद ग्यारह बारह की जो वैकेंसी है उसके लिए पेपर टू एस्टेट होना चाहिए और जो प्रधानाध्यापक का पद है यहाँ पर उसके लिए भी आपको बोला गया है एस्टेट पेपर टू होना चाहिए। तो ये यहाँ पर शैक्षणिक और प्रशैक्षणिक योग्यता हो गई। और अब हम डिस्कस करते हैं इसमें कंप्लीट एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। तो एक से पाँच तक की जो वैकेंसी है उसमें देखिए नंबर एक पे बोला गया पचास परसेंट मार्क्स के तो आपका जो है इंटर होना चाहिए और प्रारंभिक शिक्षा शास्त्र में द्विवर्षीय डिप्लोमा जिसको डीएलएड जानते हैं उस नाम से, तो ये आपके पास है तो आप इसमें वैलिड हैं, साथ में सीटेट पेपर वन। इसके अलावा बीएलएड आपके पास है या शिक्षा शास्त्र विशेष शिक्षा में द्विवर्षीय डिप्लोमा है तो भी आप एलिजिबल हैं, या जिन्होंने स्नातक किया हुआ है और द्विवर्षीय डिप्लोमा डीएलएड है वो भी छात्र एलिजिबल हैं। तो कुल मिलाकर के ये ऑप्शन उत्तर प्रदेश के अभ्यर्थियों के लिए हो गया स्नातक प्लस डीएलएड, और ऊपर हो गया अदर स्टेट के अभ्यर्थियों के लिए जो यहाँ पर इंटर के बाद जहाँ पर डीएलएड होता है उनके लिए होता है। तो आपने डीएलएड किया चाहे इंटर के बाद किया या ग्रेजुएशन के बाद किया तो आप इसके लिए पात्र हो जाते हैं।
इसके बाद यहाँ पर देखिए कि छः से दस की जो VACANCY है उसमें क्या बोला गया है, बोला गया संबंधित विषय कॉम्बिनेशन के साथ 50% अंकों के साथ आपके पास स्नातक हो या स्नातकोत्तर की डिग्री है, साथ में बीएड है, तो आप छः से दस वाली VACANCY यानी टीजीटी के लिए पात्र हो जाती हैं। इसके अलावा आपने अगर बीएड किया हुआ है, बीएससी एड किया हुआ जो चार वर्षीय इंटीग्रेटेड कोर्स होता है, तो भी आप पात्र हो जाएंगे। फिजिकल एजुकेशन के लिए अगर आपने बीपीएड किया हुआ तो इसके लिए आप पात्र हो जाते हैं। इसके बाद आएंगे संगीत विषय के लिए। संगीत विषय में बोला गया आपने न्यूनतम पचास परसेंट अंकों के साथ स्नातक किया हुआ है, ठीक है, और उसके समकक्ष कोई अर्हता आपने लिया है तो आप इसके लिए पात्र हो जाते हैं। इसी तरह ललित कला के लिए बोला गया है पचास परसेंट अंकों के साथ आपने स्नातक किया हुआ है कला विषय से, तो आप इसके लिए पात्र हो जाते हैं। और इसे संगीत में भी था, आपका संगीत में स्नातक होना चाहिए, ठीक है। अब सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन यहाँ पर बताया गया है कक्षा छः से दस के लिए। तो यहाँ पर देखिए कॉम्बिनेशन क्या है। गणित के लिए बोला गया है स्नातक स्तर पर आपने गणित के साथ भौतिक, इलेक्ट्रॉनिक्स, कंप्यूटर साइंस, रसायन विज्ञान, सांख्यिकी ये विषय आपने पढ़ा हुआ होना चाहिए। इसके अलावा यहाँ पर बोला गया है विज्ञान के लिए कि जंतु विज्ञान, वनस्पति विज्ञान, रसायन विज्ञान में आप जो स्नातक होने चाहिए। इंजीनियरिंग में आपने अगर स्नातक किया हुआ तब भी आपको यहाँ पर छूट मिल जाएगी, मतलब आप आवेदन कर सकते हैं। इसी तरीके से जो अभ्यर्थी इंजीनियरिंग में गणित पढ़े हैं वो भी यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। बीएससी, बीसीए वालों को यहाँ पर बोला गया है स्नातक स्तर पर आपने कंप्यूटर साइंस में बीसीए किया हुआ है तो आपको भी शामिल किया जाएगा इस VACANCY के लिए। इसी तरह सोशल साइंस के लिए बोला गया है कि इतिहास, भूगोल, अर्थशास्त्र, राजनीति शास्त्र, इसमें किसी भी दो विषय से आप स्नातक होने चाहिए, जिसमें इतिहास या भूगोल कोई मुख्य विषय जरूर होना चाहिए। भाषा के बारे में बोला गया है कि भाषा के लिए आप संबंधित विषय में जो स्नातक होने चाहिए, ऑनर्स लेवल तक या सब्सिडरी विषय के रूप में। पीजीटी के लिए बात करते हैं तो पीजीटी में बोला गया है आपके पास पचास परसेंट मार्क्स के साथ पीजी की डिग्री होनी चाहिए और साथ में बीएड होना चाहिए। स्टेट पेपर टू मैंने आपको पहले ही बता दिया था। जो अभ्यर्थी एकीकृत बीएड एमएड कोर्स किए वो भी पात्र हैं पीजी के बाद, और बीएड वाला जो कोर्स होता है या बीएससी एड होता है वो भी अभ्यर्थी पात्र हैं। तो ये हो गया complete eligibility criteria subject combination PGT का, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो। कंप्यूटर के लिए बोला गया, कंप्यूटर के लिए आपने डोएक्स से ए स्तर किया हुआ है और स्नातकोत्तर की डिग्री लिया है तो पीजीटी के लिए आप फॉर्म भर सकते हैं। इसी तरीके से बाकी भी सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन बोला गया है कंप्यूटर साइंस के लिए, तो इसको आप देख लेना। कंप्यूटर के लिए बीएड की रिक्वायरमेंट नहीं है। अब यहाँ पर हम लोग मेन चलते हैं एग्ज़ाम पैटर्न की तरफ। तो एग्ज़ाम पैटर्न में देखिए बताया गया है, चयन केवल आपका लिखित परीक्षा के आधार पर होगा, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन की एक परीक्षा होगी। सबसे पहले बोला गया है यहाँ पर पीआरटी के लिए, तो इसमें सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन में कोई भी चेंज नहीं है, जैसा पहले था सेम टू सेम उसी तरीके से यहाँ पर पेपर होगा। देखो बताया गया पीआरटी के लिए देख लो आप, एक से पाँच तक के लिए भाग फर्स्ट आपका तीस नंबर का होगा, भाषा वाला पेपर होगा। भाग दो चालीस नंबर का होगा, इसमें आपका जो है भाग दो में आएगा जीएस, ये सिलेबस दिया गया है। भाग तीन होगा आपका सब्जेक्ट का, सब्जेक्ट के बारे में यहाँ पर दिया गया है। तो परीक्षा पैटर्न में कोई विशेष अंतर मुझे नहीं मिला, जो बाकी का है परीक्षा पैटर्न सेम वही है, बस एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में थोड़ा सा चेंज है, तो इसको आपने समझ लिया कि कौन कौन से अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं। भाग फर्स्ट केवल क्वालिफाइंग होगा, भाग टू और भाग थ्री के आधार पर मेरिट बनेगी, कोई भी नेगेटिव मार्किंग यहाँ पर नहीं होगी और आपकी कॉपी का पुनर्मूल्यांकन भी नहीं किया जाएगा। ठीक है, मेरिट सूची आपकी बनेगी भाग टू और भाग थ्री के आधार पर, इंटरव्यू इसमें नहीं होना है। तो कुल मिलाकर के ये कंप्लीट नोटिफिकेशन मैंने आपको बता दिया, बाकी विज्ञापन की शर्तें यथावत रहेंगी। और यहाँ पर एक बार ये साफ तौर पर बोली गई है कि अगर आप इसमें फॉर्म भरते हैं तो हम किसी को रिजेक्ट नहीं करेंगे सीधे तौर पर, क्योंकि हम ये मान लेंगे कि आपने जो डिटेल्स भरी है वो बिल्कुल सही है। और जब इसका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा तब वहाँ पर जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम आपको, अगर आप एलिजिबल नहीं होते हैं तो उस टाइम आपको बाहर किया जाएगा। तो उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आया होगा। इसका फॉर्म कैसे भरते हैं उसका हमने कंप्लीट वीडियो बना दिया है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है, आप वहां से जा कर के फॉर्म भर सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।